मुगल शासक अकबर के मित्र अबुल फजल अपनी किताब AKBARNAMA में लिखते हैं कि 11 मार्च पंद्रह ईस्वी को चौदहवें इलाही वर्ष की शुरुआत हुई और इसी महीने में बादशाह अकबर ने रणथंभौर के दुर्ग पर अधिकार कर लिया। आगे लिखते हैं कि जब बादशाह ने रणथंभौर के दुर्ग में प्रवेश किया तो चारों ओर अल्लाह अकबर के नारों से आकाश गूंज उठा था। आगे लिखा है कि यह वही दुर्ग है जिसको जीतने के लिए सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी को एक वर्ष का समय लगा था, लेकिन बादशाह ने मात्र एक महीने के घेरे में ही इस दुर्ग को जीत लिया। तो इस वीडियो में हम मुगल शासक अकबर के द्वारा रणथंभौर के दुर्ग को जीतने के लिए जो सैन्य अभियान चलाया था उस पर बात करेंगे, उसके आँखों देखे हाल पर बात करेंगे। इसके अलावा जब मैं AKBARNAMA पढ़ रहा था तो वहां पर मुझे बहुत सारे रोचक किस्से भी देखने को मिले थे, जिसमें एक था कि मुगल शासक अकबर के द्वारा शिकार के समय तेरह या चौदह गधों का शिकार किया गया था। इसके अलावा एक रोचक किस्सा था जिसमें कि बादशाह के सामने अचानक से एक शेरनी आ जाती है और वो निडर होके चले जाते हैं, लोगों के पसीने आ जाते हैं। तो वहां थोड़ा सा अबुल फजल ने बातों को बढ़ा चढ़ाकर भी लिख दिया, उसके बारे में भी मैं आपसे बात करूंगा। मैं raman bhardwaj, आइए इस विषय को शुरू करते हैं। अबुल फजल लिखते हैं कि चित्तौड़ के दुर्ग को जीतने के बाद बादशाह अकबर ने रणथंभौर के दुर्ग को जीतने पर भी विचार किया और 21 दिसंबर पंद्रह सौ अड़सठ ईस्वी को रणथंभौर को जीतने के अभियान की शुरुआत हुई। मैं रणथंभौर का एक बार आपको थोड़ा परिचय दे देता हूं। वर्तमान राजस्थान का एक जिला है सवाई माधोपुर, यहीं पर रणथंभौर का दुर्ग आता है। रणथंभौर नाम से एक नेशनल पार्क भी है और बहुत सारे दर्शक जो इस वीडियो को देख रहे होंगे तो हो सकता है कि शायद आप रणथंभौर के नेशनल पार्क में गए होंगे इस उम्मीद में कि टाइगर के दर्शन हो जाएंगे, और जिनको टाइगर के दर्शन हुए होंगे उन्होंने सोचा होगा कि आज से अच्छा दिन तो कुछ है ही नहीं, ऐसा फील आता है वहां जाने पर। तो यहीं पर यह रणथंभौर का दुर्ग स्थित है। रणथंभौर में चौहान सत्ता की स्थापना पृथ्वीराज चौहान के पुत्र थे गोविंदराज, उनके द्वारा की गई थी और उन्हीं के वंशजों में से एक थे हमीरदेव चौहान, जिन्होंने अपनी शरण में आए हुए व्यक्तियों मोहम्मद शाह और कैबू इनकी रक्षा के लिए अपना सब कुछ न्यौछावर कर दिया, सब कुछ बलिदान कर दिया था। तेरह सौ एक ईस्वी में हमीरदेव चौहान ने अलाउद्दीन खिलजी के साथ में युद्ध लड़ा था और तेरह सौ एक ईस्वी में वो रणथंभौर का शाका हुआ था। अलाउद्दीन खिलजी ने कहा था कि इन दोनों को, मोहम्मद शाह और कैबू को, मेरे को सौंप दो, लेकिन हमीरदेव चौहान ने यह कहकर सौंपने से मना कर दिया था कि ये मेरी शरण में आए हुए और शरण में आए हुए व्यक्ति की रक्षा करना मेरा परम धर्म है। तो युद्ध हुआ, युद्ध लड़ा, अपना सब कुछ बलिदान कर दिया, न्यौछावर कर दिया, प्राणों का बलिदान कर दिया, महिलाओं ने जल जौहर किया, लेकिन उन व्यक्तियों को वहां नहीं सौंपा गया था। और अंत में हम ये देखते हैं कि वो मोहम्मद शाह जो अपने प्राणों की रक्षा के लिए हमीरदेव चौहान के पास में आए थे, उन्होंने भी स्वामी भक्ति दिखाई कि जब इस दुर्ग पर अलाउद्दीन खिलजी का अधिकार हो गया था और मोहम्मद शाह घायल अवस्था में पड़े हुए थे, अलाउद्दीन खिलजी के सैनिक उनको घसीट कर अलाउद्दीन खिलजी के सामने लाए तो खिलजी ने यह कहा कि मैं तेरा उपचार करवा देता हूं, तेरे को ठीक करवा देता हूं, मरहम पट्टी करवा देता हूं, उसके बाद तेरा व्यवहार मेरे लिए कैसा रहेगा। तो मोहम्मद शाह ने यह कहा कि सबसे पहले तो हमीरदेव चौहान के किसी वंशज को यहां का उत्तराधिकारी बनाऊंगा, यहां की गद्दी पर बैठाऊंगा और उसके बाद तेरा कत्ल करूंगा। अब यह सुनकर खैर जो हाल होना था मोहम्मद शाह के साथ वही हुआ। अलाउद्दीन खिलजी ने हाथी के पैरों तले उसको कुचलवा दिया। लेकिन इस युद्ध के बाद मोहम्मद शाह ने कम से कम उपकार माना हमीरदेव चौहान का। तो ये वही रणथंबोर का दुर्ग है जो ये आगे अलग अलग कालखंडों में अलग अलग शासकों के अधीन होता रहा। और जब अकबर के द्वारा यहां पर यह सैन्य अभियान चलाया गया था उस समय यहां के शासक थे सूरजन हाड़ा। सूरजन हाड़ा जो मेवाड़ के शासक महाराणा उदय सिंह के सामंत थे। जैसा अबुल फजल ने अपनी किताब AKBARNAMA में एक जगह चर्चा की भी है कि यहां दुर्ग का अध्यक्ष सूरजन है, वो बहुत शक्तिशाली है और राणा का सेवक है। राणा मतलब मेवाड़ के महाराणा उदय सिंह के ये सामंत थे, महाराणा उदय सिंह जो महाराणा प्रताप के पिता थे। तो एक सामान्य परिचय आपको मिल गया, वापस पॉइंट पर आ जाइए। तो अबुल फजल ने AKBARNAMA में लिखा कि बादशाह ने इस दुर्ग को जीतने के लिए अभियान चलाया और उस अभियान की शुरुआत सत्ताईस दिसंबर सॉरी इक्कीस दिसंबर पंद्रह सौ अड़सठ ईस्वी से हुई। अकबर इस समय आगरा में थे, आगरा से दिल्ली में आए। दिल्ली में वहां पर उन्होंने कुछ जो मुस्लिम संत थे उनकी मजारों के दर्शन किए, हुमायूं के मकबरे के ऊपर भी वो गए, वहां पर फकीरों को दान दक्षिणा की और उसके बाद अपना मन बहलाने के लिए, मनोविनोद के लिए पालम में जाकर शिकार खेला। पालम वही एरिया जहां पर वर्तमान में दिल्ली में इंटरनेशनल एयरपोर्ट है। वहां पर राजे रजवाड़ों के द्वारा शिकार खेला जाता था, जानवरों का शिकार किया जाता था। अब आप अंदाजा लगाओ कि कितना घना जंगल वहां पर रहा होगा, लेकिन आज तो कंक्रीट का जंगल खड़ा हो गया। खैर, शिकार का जब विषय आया तो मैं एक रोचक किस्से पर और बात करता हूं जिसमें अकबर ने तेरह चौदह गधों का शिकार किया था। बात है वर्ष 1570 ईस्वी की, और इस समय मुगल शासक अकबर ने नागौर में अपना दरबार लगाया था। और नागौर में दरबार लगाने के बाद अकबर की यह इच्छा हुई कि मैं पट्टन के क्षेत्र में जाकर वहां पर एक फकीर थे जिनका नाम था शेख फरीद शक्करगंज, उनकी दरगाह पर जाकर वहां पर माथा टेकूं। अभी भी शायद वो दरगाह है या नहीं पता नहीं, वर्तमान में ये हिस्सा पंजाब में आता है, वो पंजाब जो पाकिस्तान में आता है। तो आगे जब अकबर यहां से जा रहे थे, नागौर से निकल रहे थे, तो समाचार मिला शिकार के लिए कि साहब आसपास गधों का एक झुंड है। अकबर ने अपनी बंदूक ली, तीन चार शिकारियों को साथ में लिया। अबुल फजल जैसा लिखते हैं उसी के अनुरूप मैं आपको बता रहा हूं। तो बंदूक लेकर तीन चार शिकारियों को लेकर गधों के झुंड के पास चले गए और जैसे एक गधे को गोली मारी तो बाकी के गधे भाग गए। अब अकबर भी पीछे पीछे दौड़ लिए उन गधों के, और एक एक करके जैसा अबुल फजल लिखते हैं कि तेरह या शायद चौदह गधों गधों का वहां पर शिकार किया गया। अकबर की ऐसी हालत हो गई थी कि गर्मी की वजह से गला सूख गया था, बोला नहीं जा रहा था, यह स्थिति हो गई थी कि अब प्राण निकले। तभी वहां पर कुछ लोग पहुंचे जिनके पास में पानी था और उन्होंने अकबर को पानी पिलाया, तब अकबर की जान में जान आई।
एक किस्से की और चर्चा करता हूं जो अबुल फजल लिखते हैं कि बादशाह का जो शाही कैंप था, बादशाह की जो सवारी थी वो नरवर के आसपास में थी। नरवर जो वर्तमान में मध्य प्रदेश में आता है। तभी बादशाह की सवारी के सामने अचानक से एक शेरनी आ गई। उस शेरनी के चार पांच बच्चे भी थे। लोगों में बहुत रोमांच था, बादशाह निडर थे। मतलब अबुल फजल ने जैसा लिखा है मैं आपको उसी रूप में बता रहा हूं, विश्लेषण आप स्वयं कर लेना। तो अबुल फजल ये लिखते हैं कि बादशाह निडर थे, अकेले ही शेरनी के सामने चले गए और लोगों के पसीने छूट रहे थे, लोग रोमांचित हो रहे थे। बादशाह ने तलवार के झटके से, तलवार से एक ही झटके में शेरनी को धराशायी कर दिया। और बादशाह के जो अनुचर थे, अकबर के अनुचर मतलब जो सैनिक वगैरह थे, उन्होंने उस शेरनी के चार पांच बच्चों को भी मौत के घाट उतार दिया। हालांकि देखो, शिकार कहीं पर भी खेला जाता हो, राजे रजवाड़ों में जब राजा शिकार खेलने के लिए जाते थे तो उनके साथ में पूरी टीम होती थी और कई बार राजा शिकार नहीं करते थे, निशाना चूक जाता था, तो जो सैनिक होते थे वो शार्प शूटर होते थे, उनका निशाना सटीक लगा करता था। तो शिकार भले ही सैनिक भी अगर करते होंगे तो इसका क्रेडिट भी राजा को ही मिलता था, क्योंकि वो लोग वेतन भोगी होते थे, तनख्वाह पर पलते थे वो लोग। वापस विषय पर आ जाइए। तो अकबर ने पालम में अपना मन बहलाने के लिए शिकार किया, आगे चल दिए। और अबुल फजल ये लिखते हैं कि 10 फरवरी पंद्रह सौ उनहत्तर ईस्वी को रणथंभौर के दुर्ग के पास में पहुंच गए। अब यहां पहुंचे तो रणथंभौर के दुर्ग का भी वर्णन किया, ये कहा कि ये दुर्ग बख्तरबंद लगता है, क्योंकि दुर्ग क्या बीच में, इसके चारों तरफ पहाड़ी है, तो ऐसा लगता है जैसे किसी ने बख्तर पहना रखे हो। तो अबुल फजल ने कहा कि यह दुर्ग बख्तरबंद है और बाकी जितने भी दुर्ग हैं वो इस दुर्ग के सामने नंगे हैं, मतलब वो पहाड़ी एक तरीके से कपड़े के समान है। तो इसलिए अबुल फजल ने कहा कि यह दुर्ग ऐसा है जिसके सामने बाकी के दुर्ग नग्न हैं, नंगे हैं। तो आपसे कई बार सवाल पूछ लिया जाता है कि रणथंभौर के दुर्ग के संबंध में किसने कहा कि इसके सामने बाकी के सभी दुर्ग नंगे हैं, तो अबुल फजल, ये ध्यान रखना। यह भी पूछ लिया जाता है कि रणथंभौर के दुर्ग को बख्तरबंद बख्तरबंद दुर्ग की संज्ञा किसने दी, तो अबुल फजल ने। इसके अलावा यह भी पूछा जाता है कि अमीर खुसरो ने यह कहा था, मैं बताता हूं थोड़ा सा, जब अलाउद्दीन खिलजी ने यहां पर आक्रमण किया था तेरह सौ एक में और हमीरदेव चौहान ने समर्पण नहीं किया था, हमीरदेव चौहान ने युद्ध लड़ा था शरण में आए हुए व्यक्तियों की रक्षा के लिए, तो आप अंदाजा लगाओ कि दुर्ग में क्या स्थिति हो गई थी, उसके बावजूद हमीरदेव चौहान ने समर्पण नहीं किया था। अलाउद्दीन खिलजी के साथ में आए थे अमीर खुसरो। अमीर खुसरो ने लिखा है कि दुर्ग के अंदर यह हालत हो गई है कि कोई अगर सोने के दो दाने भी देना तो भी चावल का एक दाना भी नसीब नहीं हो रहा, मतलब चावल से चावल जो है वो सोने से भी महंगा हो गया था, ये स्थिति हो गई थी। तो ये सवाल भी कई बार आपसे पूछा जाता है कि ये किसने कहा कि रणथंभौर के दुर्ग में सोने के दो दानों के बराबर भी चावल का एक दाना भी नसीब नहीं हो रहा, अमीर खुसरो ने कहा था। और किस दुर्ग में हो रही थी ये स्थिति? रणथंभौर के दुर्ग में। वापस पॉइंट पर आ जाइए। तो ये पहुंचे, अबुल फजल ने यह वर्णन किया। आगे अबुल फजल ये लिखते हैं कि बादशाह ने यही दुर्ग की घाटी में अपना शाही कैंप लगाया और दुर्ग जिस पहाड़ी पर बना हुआ था इसको रण की पहाड़ी कहा गया था, इसीलिए अबुल फजल ने इस दुर्ग को नाम दिया रंतहपुर। यह भी पूछ लिया जाता है इसको रंतहपुर किसने कहा।
आगे अबुल फजल ये लिखते हैं कि बादशाह अपने कैंप से निकले, एक पहाड़ी पर चढ़े, पहाड़ी पर चढ़कर आसपास का अवलोकन किया और यह तय किया कि इस दुर्ग को कैसे जीता जाए। उसके बाद बख्शियों को आदेश दिए गए, बख्शियों ने आदेश पाकर दुर्ग के चारों तरफ तोपें लगा दी और तोपों से इस दुर्ग की दीवारों को गिराने के प्रयास किए गए। दुर्ग के अंदर सूरजन हाड़ा थे। सूरजन हाड़ा ने पहले से ही अपने खाने पीने का बंदोबस्त कर रखा था। जैसा वो लिखते हैं कि दुर्ग का जो स्वामी है वो सूरजन है और सूरजन ने इसको बहुत मजबूत कर रखा है और दुर्ग के अंदर खाने पीने की व्यवस्था कर रखी है। आगे लेकिन सफलता नहीं मिली शुरुआती प्रयास में। और इनके साथ में एक व्यक्ति ने और ज्वाइन किया जो मक्का की यात्रा से आए थे। अबुल फजल ये लिखते हैं कि मेहंदी कासिम खां मक्का की यात्रा से लौटे और अकबर ने उनको खिलत दी और लखनऊ की जागीर दी और फिर इस मोर्चे पर आगे उनको कर दिया। लेकिन जब बहुत प्रयास के बाद वो नहीं जीत पाए। आगे अब ये लिखते हैं अबुल फजल की 11 मार्च पंद्रह सौ उनहत्तर ईस्वी को चौदहवें इलाही वर्ष की शुरुआत हो गई थी। दरअसल मुगल शासक अकबर पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में गद्दी पर बैठे थे और उसी वर्ष में जो पहला नौरोज था 11 मार्च को, तभी से ये इलाही वर्ष की शुरुआत हुई और ये चौदहवां इलाही वर्ष था। तो अब अकबर ने पहाड़ी पर चढ़कर वापस से सोचने का कार्य शुरू किया कि दुर्ग को कैसे जीता जाए और यह निर्णय लिया कि सबातों का निर्माण करवाना पड़ेगा। सबात एक प्लेटफॉर्म के तौर पर आप मान सकते हो कि दुर्ग की जितनी ऊंचाई है उतनी ऊंचाई के प्लेटफॉर्म बनवा दिए जाएं, वहां पर कुछ मशीनें वगैरह रखवा दी जाएं जिससे पत्थर और गोले फेंके जाएं ताकि दुर्ग की जो दीवारें हैं उन दीवारों को ढहाया जा सके और दुर्ग पर अधिकार किया जा सके। तो सबात एक तरीके से प्लेटफॉर्म, तो एक सबात का निर्माण कराया गया। अबुल फजल लिखते हैं कि सबात का निर्माण कराया, सबात की जो ऊंचाई है वो रणथंभौर के दुर्ग की ऊंचाई के बराबर हो गई और वहां पर मशीनें चढ़ाई गई। इन मशीनों को 300 बैलों के द्वारा खींचा जाता था। ये मशीनें गोले फेंकती थी, 60 मण के पत्थर के गोले और 30 मण के लोहे के गोले। एक मण का मतलब होता है 40 किलो, तो 60 मण का मतलब हो गया छह चौक चौबीस सौ किलो का तो पत्थर का गोला, और 30 मण का हो गया 30 चौक 1200, मतलब 1200 किलो का लोहे का गोला। अब आप सोचो कि जो मशीन चौबीस सौ चौबीस सौ किलो के गोले अगर फेंकेगी तो कितनी विशाल वो मशीन रही होगी। कुछ कुछ आप इस प्रकार से समझ सकते हो, जैसे बाहुबली पिक्चर है ना, उसमें दिखाया जाता है बड़ी बड़ी मशीनें जो पत्थर फेंकती है, तो कुछ कुछ इस प्रकार की मशीन रही होंगी। एग्जैक्टली तो कैसी मशीन थी मैंने नहीं देखी है। अब अबुल फजल जो लिख रहे हैं केवल मैं उसी को अपने दिमाग में चित्र बना रहा हूं। तो इस सबात बना ली, सबात पर 300 बैलों से वो मशीनें चढ़वा दी और मशीनों ने गोले फेंकने के काम आरंभ कर दिए, दीवारें टूट गई। अबुल फजल ये लिखते हैं कि बादशाह ने कहा 19 मार्च को कि अगर इस दुर्ग का स्वामी आज अगर आत्मसमर्पण नहीं करता है तो कल ये दुर्ग हमारा हो जाएगा, हमारा अधिकार हो जाएगा। लेकिन आगे लिखते हैं कि दुर्ग का जो स्वामी है सूरजन, सूरजन का दिल बैठ गया और सूरजन ने अपने पुत्रों दूधा और भोज को बादशाह के पास में भेजा और यहां पर समर्पण कर दिया।
बाद में हुसैन कुली खां को भेजा गया दुर्ग में। दुर्ग में सूरजन ने हुसैन कुली खां का स्वागत किया और फिर बादशाह के समक्ष उपस्थित हो गए और तीन दिन दुर्ग में रहकर <clears throat> उस दुर्ग को खाली कर दिया और बादशाह का इस दुर्ग पर अधिकार हो गया। और जब अकबर ने, अबुल फजल ये लिखते हैं कि जब अकबर ने दुर्ग में प्रवेश किया तो चारों ओर अल्लाह अकबर के नारों से आकाश गूंज उठा। और ये वही दुर्ग था जिसको जीतने के लिए सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी को एक साल का समय लगा, लेकिन बादशाह ने मात्र एक महीने की घेराबंदी में इसको जीत लिया। अब देखो, अबुल फजल आप स्वयं, AKBARNAMA आप स्वयं पढ़कर देखें, क्योंकि मुझे कई जगह ऐसा लगता है कि अबुल फजल जब लिखते थे तो केवल अपने ही पक्ष को ज्यादा तवज्जो दिया करते थे, दूसरे पक्ष के बारे में चीजों को थोड़ा सा गोलमोल कर दिया करते थे। दरअसल मैं बात करता हूं थोड़ा सा पॉइंट से ही। मुगल शासक अकबर ने इस दुर्ग को जीतने का पहले भी प्रयास किया था और पहले हबीब अली खां को भेजा था, और वहीं पर अबुल फजल ने AKBARNAMA में यह लिखा है कि हबीब खां को भेजा गया, दुर्ग का जो स्वामी है वो बहुत शक्तिशाली है, सूरजन यहाँ का स्वामी है। सूरजन ने जफर खां से यह दुर्ग खरीदा था और सूरजन जो है वो मेवाड़ के राणा का सेवक है। मतलब मैं थोड़ा सा आपको बता दूं, जैसा मैंने बताया कि दुर्ग के जो अध्यक्ष थे वो सूरजन हाड़ा थे और मेवाड़ के शासक महाराणा उदय सिंह के वो सामंत थे। तो इसी के संबंध में अबुल फजल ने लिखा इस प्रकार से। आगे फिर यह लिखा कि जोरदार लड़ाई हुई और दुश्मन को कड़ी टक्कर दी गई, शत्रु हिल गया। और फिर यह लिखा कि शायद इस दुर्ग को अल्लाह की यह इच्छा थी कि दुर्ग शहंशाह के हाथों से ही जीता जाए, इसीलिए दूरदर्शी लोगों ने यह विचार किया कि अभी इस दुर्ग को जीतने से ज्यादा जरूरी दूसरे काम हैं, इसीलिए हमने घेरा जो है वो उठा लिया, घेरा जो है वो जारी नहीं रखा। तो मतलब पहला जो प्रयास किया था मुगल शासक अकबर ने, उस पहले प्रयास में उनको असफलता हाथ लगी थी और वहां पर अबुल फजल ने सीधे इस बात को नहीं लिखा कि हमारी पराजय हुई, थोड़ा सा गोलमोल करके लिख दिया कि शायद अल्लाह की ये इच्छा थी कि ये दुर्ग बादशाह के हाथों से ही जीता जाए, इसीलिए दूरदर्शी लोगों ने कहा कि दूसरे काम ज्यादा जरूरी है, अभी तो हम घेरा उठा लेते हैं। तो शायद वो सीधे सीधे भी लिख सकते थे, लेकिन इतना हमको समझ में आता है कि भले ही कहीं पर भी हो, ये लोग वेतन भोगी हुआ करते थे और उसी प्रकार की बातें लिखा करते थे जैसे उनके राजे रजवाड़ों को पसंद आती थी। केवल यहीं पर ही नहीं, जहां जहां पर हम देखते हैं जो वेतन भोगी है तो स्वाभाविक रूप से उसको ये लिखना ही पड़ेगा जैसा उसके राजा को पसंद आए। खैर, वीडियो की समाप्ति से पहले एक महत्वपूर्ण बात, भारद्वाज क्लासेस की एप्लीकेशन आप चाहें तो डाउनलोड कर सकते हैं। वहां पर मैंने राजस्थान की ज्योग्राफी का एक स्पेशल बैच शुरू किया है, आरएस लेवल का वो बैच है, लेकिन बाकी एग्जाम में भी आपके काम आएगा। पटवार, ग्राम सेवक या जितनी भी राजस्थान की एग्जाम्स होती हैं उसका स्तर भले ही आरएस का है, लेकिन मैंने बिल्कुल बेसिक से ग्राफिक्स के साथ में उस बैच को अपलोड किया है। भारद्वाज क्लासेस के एप्लीकेशन का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आप देखिए, उसको चेक करिए। जय हिंद।